सबसे पहले शुरुवात आपसे ही करते हुए नफरत तिनी जादा फैल गई है मौजुदा वक्त में सीधे निशाना साधा है सोनिया गांधी ने आप लोगों के ओपर ये कहते हुए कि ऐसे ताकतों को सत्ता का संरक्षन प्राप्त हो रहा है देगे चित्रा जी हम क्या गिना रहे हैं मद्य प्रदेश का रिपोर्ट कार्ड दिखा रहे हैं SBI का रिपोर्ट कार्ड दिखा रहे कि कैसे मद्यम वर्गी लोगों की इंकम 3 गुना बड़ी 4.4 लाग से 4.3 लाग 14 लाग तक चली गई किस प्रकार से साड़ी तेरा करोड लोग को गरीबी सा भार निकाला किस प्रकार से मीडियन इंकम ही भड़ी नहीं है ITR भी किस प्रकार से बड़े हैं और किस प्रकार से दस्वे से पांच्वे स्थान पर अर्थवे अस्थाई बाकाइदा Assembly में Resolution पारित करके डिली सरकार की और से प्रस्ताव रखा कि राजी उगांदी का भारत अतना लिया जाना चाहिए ये भारतिय जन्ता पार्टी नहीं कहा अच्छे ये तो छोड़ दीजिए हाशिमपूरा भागलपूर मीरट मलियाना एहमदाबाद जलगाओ नेली मैं आपको तीन स्पेसिफिक उधारन पूछता हूँ और डॉली जी से सवाल पूछता हूँ ये है संजय राउत का इंडिया उन्ते सामने जलाने की लटकाने की बात की क्या ये सधभाव बढ़ाता है या ये सधभाव नहीं बढ़ाता है और तीसरा जो अभी जुडेंगे कुछ देर में उनकी पारती का दाग से तो कोई ये छूता नहीं है ना मतलब हमें दूसरे पर उंगलिया दिखा कर कह रहे हैं कि नई दंगों के दाग तुम्हारे जादा कह रहे हैं हमारे जादा हलके देखे मैं आपको बताता हूँ अंतर क्या है जग्दीश टैटलर चार्च शीटर है, आज किसकी पार्टी में है, कॉंग्रिस पार्टी में है, क्या उसको निकाला है, और जग्दीश टैटलर को तो रखा गया था भारत जोडो की क्लैनिंग कमिटी में, और इसलिए मैं आखरी बिंदू जो उठाने वाला था, वो केवल ये था कि महबूबा मुफ्ती इनके साथ है, वो महबूबा मुफ्ती जो कहती है कि जो सबसे प्रियभजन है महत्मा गांदी का, रगुबती रागव राजाराम, उसमें भी कॉमिनलिजम और सांप्रदायक्ता उनको दिखाई देती है, मैंने सिंपल स्पेसिफिक सवाल कि इनके वक्त में जादा नफरत फैल गई है, हमारे वक्त में ऐसा नहीं होता था, हमारे वक्त में राजी गांधी तो परसितियों को बदल देते थे, कोई-कोई ऐसा पहमानत है किया गया है क्या है, क्या है क्योंकि ये आपके उपर आरोप लगा रहे हैं, और आप लोग कुछली जो महिलाएं जिनकी आवाज आज कोई नहीं उठारा वो देश की को गौरवान्वित करने वाली महिलाएं जब आज सड़क पर बैठती हैं तो शहजाद कि जिस तरीके से आपसी सदभाव को चोट लगी है वो सब देख रहे हैं मनिपुर और नहू इसका ताजा एक्जामपल है इक सो चालिस से एक सो साथ लोगों की मौत होने के बाद भी इन लोगों में यह नहीं था कि सदभाव इनके दिल में एक बार कोई टीस इनको पारलेमेंट में ठाके लगा-लगा के चौक्या और चक्के की बाते करने वालों के चहरे से कहीं पर भी मनिपुर का दुख नहीं और जब मनीपूर की चर्चा शुरूरी जब प्रधान मंत्री अपनी बात रखने लगे उसके बाद आप लोग आउट कर जाते हैं वो भी तो देश ने देखा ना डॉली शर्मा जी जब मनीपूर को लेकर अविश्वास प्रस्ताव विपक्ष लेकर आये था प्रधान मंत्र मंत्री बोले इसके चकर में ने जाने कितने दिन संसथ का कामकाज नहीं हो पाया और प्रधान मंत्री जब मानिपूर पर बोल रहा है तो सारी की सारी संसथ बाहर तो घंटे में तीन मिनट और तीन मिनट में क्या, क्या रिजल्ट निकला वहां का, मैं आपसे बार-बार पूछते हूं, आप एक महिला है, वो दर्द और वो टीस आप समझती होंगी उन महिलाओं पर जो गुजी, वो एक देश को बचाने वाले वीर की पत्नी जिंदा जल ग हैं, तो आप सत्ता में आये थे, ये कहकर कि बहुत हुआ सब पर अत्याचार अपकी बार मोदी सरकार, बहुत हुई महिलाओं की क्या स्थिति है कि जब भाशन वीर, आज के प्रधानमंत्री भाशन वीर है, जब वहां लालकिले की प्राचीर से खड़े होकर कहते हैं कि महि जिना देश आगे नहीं बढ़ सकता, उसी दिन उन बलातकारियों को छोड़ दिया जाता है, उन्हेंने भाजपा के मंचों पर बिटा कर हार पिनाए जाते हैं जबाब ले लेकी हूँ, अर्विन बास पर जाते हैं कि आए जबाब नहीं है, जो संबेदन शीलता दिखाई सत्ता पक्ष की ओर से वो मैसूस नहीं किया देश में देखें मैं सिलसिल लवार तरीके से जवाब दूँगा, मैं उस जवाब पर भी हाँगा, महबबत की दुकान वो खेह रहे हैं जिनका IUML के बयान पर कोई जवाब नहीं है, जिनकों मैंने बताया संजे राउत के बयान पर जवाब दीजिए, आपके अलाइंस पार्टनरे उस पर कोई जवाब नहीं है, यह वो लोग है जो हिंदू टेरर, सैफरें टेरर कहते हैं, यह वो लोग है जिनकी भारत जोडो यातरा की शुरुआत किस से हुई थी, उस जॉर्ज कोनिया से जिसको तमिलाडू की पुलिस ने बुक किया था, जिसने हिंदों के और भारत मा देरना भी थी, उसने कहा कि मोहित रोहित जोशी पर आज तक F.I.R. नहीं हुई है, मंत्री का बेटा है, क्या किया उस पर आपने, राजेंद गुड़ा एसेंबली में खड़े होकर बोलने लगे, तो उनको हटा दिया गया मंत्रीपत से, आज भी राजस्तान में 10 से 12 instances हर उसके बार्मेर में अधिवासी महिला को निर्वस करके गैंग रेप किया गया, क्या किया आपने, राजस्तान नंबर वान है, वांके मुक्यमंत्र क्या वोलते है, 50% rape cases वेक है, शांती धारिवाल कहते है, अब आते हैं आगे की घटना पर, इन्होंने नू का जिकर किया, न थे लोग की दुर्भागेपूर तरीके से मृत्य हुई, उनके नाम है प्रदीप शर्मा, अभिशेक राजपूच, शक्ती, गुरसेवक, नीरज और मौलाना हाफिस साथ, पर दोश किस पर डाला, केवल दोश डाला उन दो लोगों पर, पर उन्होंने मामन खान ने जो एस पर दोशने में उसको बचाया जा रहा है, ये सारी बातों पर आज कॉंगर्स पर्टी स्काइंग लेगी कि नहीं लेगी, डॉली जी बीच में बोलने के आवर्शक्ता ही पर रही है, अगर इस तरह की सती बन रही थी, तो सरकार को भी सोचना चाहे था, ठीक है, एएक सेग कश्मीर में रवीव सलीव डलीव के नारे मस्जिदों से निकले और वहाँ पर दस वर्षों में वहाँ पर सारे हिंदों को ख़देडा गया, बलातकार हुआ, क्या एक भी बार उनकी आवाज निकली, क्या टिककु जी के ले आवाज निकली, क्या वहाँ पर जो आरी से कश्मीर में जो नरसंगार 80 से लेकर 90 के दशक के बीच में हुआ, जिसमें की शार्दा भट से लेकर कहीं महिलायों को गैंग रेप किया गया, काटा गया, मारा गया, और रलीव सलीव गलीव के नारे लगे, क्या एक भी बार कॉंग्रिस ने इसको आधिकरित रूप से इसल करने के लिए, राम जी के अस्तितों को नकालने का का, कभी और किसी धन के लिए साब बोलेंगे क्या, तो यही उनकी मानसिक्ता को दर्शाता है. एक एक करके ठीक है, गौली शर्मा जी आपने सवाल सुन लिया है, दोनों लोग बोलेंगे समाज मनी आएगा, ठीक है, ठीक है, ठीक है. अभी तक इन्हों ने असेंबली में नो कॉंफिदेंस मोशन मूफ किया है, ठीक है क्या कामरेस पर्टी ने, बीच बीच में बोलेंगे, तो मेरी आवाज जनता तक नहीं जाएगी. मेरा दो सवाल है, अगर उनको इतना ही अविश्वास है वहां की सरकार के खिलाफ, तो क्या अभी तक 21 अगस्त को शायद आज से या कल से प्रारम होने वाली है, या सेशन प्रारम होने वाला है, तो बता दीजे, क्या आपने नो कॉंफिदेंस मोशन मूफ करने की बात की है पहली बात और दूसरी बात 1993, 1997 और 2011 जब सबसे ज़्यादा समय तक मनिपूर चलता रहा, तो आप में प्रधान मंतरी, ग्रह मंतरी किसी का स्टेटमेंट तो छोड़िये, आप से वहां से, वहां पर किसी का इतीफा भी नहीं लिया गया, यह आईना दिखाना होता है, और अ इसलिए सबसे हैं, इसलिए सबाल कुछा जवाद कर रहा है, जब वह महिलाओं के विशे पर यह दी बोल रही है, तो राजेंद गुडा और दिव्या मदेड़ना पर उनको स्काहिए नहीं लेना चाहिए, नहीं रही ज़ए है, तो उनको बताना चाहिए नहीं बताने चाह तो उनके कालखंड में उनका क्या इतिहास राइज जाना चाहिए नहीं बताना चाहिए यह वाट अबाट पूछना चाहता हूं अब देखे चितर जी मैं के वहले एक सवाल पूछना चाहता हूं 52 लोग पस्चिम बंगाल में मारे गए पंचाहती राज के चुनाओं के दोरान इसी पस्चिम बंगाल में रिवेंज रेप के इस्तमाल के साथ 21 से जादा महिलाओं का गैंग रिख किया गया 18-19 की घटना नहीं है ये 50 सालों से चल रही है इसी लिए कॉंग्रेस को आइना दिखाना भी जरूरी है ठीक है